नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। मोदी सरकार बड़े गहरे संकट में फंस गई है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसके खिलाफ एक के बाद एक साजिशें हो रही हैं। निगेटिव प्रचार चारों तरफ से उसे घेर रहा है। अब देखिए ना, विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने कहा है कि भारत सरकार ने जो कोरोना के आंकड़े दिए वह गलत थे। WHO के अनुसार भारत में दूसरी लहर के दौरान सरकारी आंकड़ों की तुलना में 10 गुना अधिक लोगों की, भारतीय नागरिकों की मौत हुई थी। 47 लाख भारतीय नागरिक मारे गए थे, जबकि सरकारी आंकड़ा 4.8 लाख मौतों का ही है। सरकार ने इस पर हंगामा किया, विरोध किया, तमाम चीजें, तमाम मंत्री सामने आए और ऐसा पहली बार नहीं हुआ। ठीक कुछ ही दिन पहले अभिव्यक्ति की आज़ादी पर या प्रेस की स्वतंत्रता पर जब इस तरह की negative ranking आई, तब भी सरकार ने, सरकारी मंत्रियों ने इसका तकड़ा विरोध किया। और देखिए, देश के हालात सुधारने के बजाय अब सारा का सारा जोर है कि इस negative ranking से सरकार कैसे भिड़े, और इसके लिए सरकार ने नैरेटिव मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी बनाई है और यह बहुत अहम स्ट्रैटेजी है, क्योंकि इसके तहत तमाम आला दिमाग, तमाम मंत्रालय एक साथ बैठकर यह कोशिश करेंगे कि ये जो सही तस्वीर भारत की अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर आ रही है, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं जो अध्ययन करती रही हैं, और ये अध्ययन ऐसा नहीं कि सिर्फ मोदी सरकार के दौरान हो रहा हो, यह हमेशा से एक सतत कंटिन्यूअस प्रक्रिया रही है। इससे कैसे भिड़ा जा सके, इसके लिए क्या नैरेटिव विकसित किया जा सकता है, इस पर भारत सरकार बहुत ध्यान से रणनीति बना रही है। और जैसा कि खबरें जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं, उससे साफ है कि आने वाले कुछ दिनों में यह जो नैरेटिव बिल्डिंग का पूरा का पूरा काम है, इस पर बहुत तगड़े ढंग से बैटिंग भारत सरकार राष्ट्रीय स्तर पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर करने जा रही है। अब देखिए ना, आलम यह है कि आरबीआई और वित्त मंत्रालय के बीच भी आपसी सहमति बनती दिखाई नहीं दे रही। इन्फ्लेशन को लेकर जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है, उस पर कोई सहमति नहीं हो रही कि किस तरह से लड़ा जा सकता है, अर्थव्यवस्था को बाहर निकाला जा सकता है। <laughs> पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तो आग लगी ही हुई है, हम सब उसके आदी होते जा रहे हैं। रसोई की कीमत हर महीने या दो महीने में बढ़ रही है। अभी पचास रुपये रसोई गैस बढ़ गई। कमर्शियल गैस में तो इजाफा इतना तेज़ है कि याद ही नहीं रहता कि कब उसमें पाँच सौ रुपये, कब उसमें दो सौ रुपये या पाँच सौ रुपये तक की वृद्धि कब हुई थी कमर्शियल रसोई गैस में।
लेकिन इधर जो खतरे की घंटी बजी है वह हमारे आपकी रोटी से संबंधित है। आटे की कीमत में उछाल आया है। जो खबरें हैं वह साफ बता रही हैं कि पैदावार कम है और मांग ज़्यादा है। इस बारे में बहुत लंबे समय से अर्थशास्त्री, कृषि वैज्ञानिक लगातार यह संकेत दे रहे थे कि यह संकट भारत के सामने आने वाला है। इसका सीधा ताल्लुक क्लाइमेट चेंज से है, सरकारी नीतियों से है, एमएसपी पे खरीद से है और जिस तरह से खेती में कॉरपोरेट को खुली छूट दी गई है उससे है। सिर्फ इतना ही नहीं, आप देखिए कि कोयले का जो संकट है, कोयले का संकट किस तेजी से बढ़ रहा है। दुनिया के तमाम देशों में कोयले का संकट है। यूक्रेन और रूस को लेकर जो युद्ध चल रहा है, जो तनाव चल रहा है, उसकी छाया पूरी देश में, पूरी दुनिया में दिखाई दे रही है और वे लोग पहले से तैयारी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन भारत में संकट इस हद तक पहुंच गया है कि एक के बाद एक भारतीय रेलवे को अपनी ट्रेनें कैंसिल करनी पड़ रही है। लेकिन दिल है कि मानता ही नहीं, लगातार विकास विकास की रट लगाए रखता है। लगातार मोदी सरकार या उनके नेतृत्व में जो और सरकारें चल रही हैं, राज्य सरकारें, वह तमाम विज्ञापनों के जरिए, तमाम प्रचार के जरिए ऑल is well का संकेत देती रहती हैं, बताती रहती हैं कि पेट्रोल डीजल महंगा हुआ तो क्या हुआ, रसोई महंगी हुई तो क्या हुआ, कोयला नहीं तो क्या हुआ, और शायद अब कहने लगेंगे कि आटा नहीं तो क्या हुआ, पिज़्ज़ा और बाकी चीज़ें तो हैं जो खाई जा सकती हैं। लेकिन इसे सुनकर हम और आप कितनी तसल्ली पा सकते हैं, यह एक अलग मुद्दा है। देखिए ना, मोदी जी के ही राज्य गुजरात में, वहाँ पर मुसलमान मछुआरों ने गुजरात हाईकोर्ट में आवेदन दिया। इस आवेदन को अगर आप ध्यान से पढ़ें तो निश्चित तौर पर आपकी आंखों में नमी आ जाएगी। उन्होंने कहा कि जिस हालत में वे रह रहे हैं, उन्हें जीने के लिए जिस तरह से संकट का, का सामना करना पड़ रहा है, सरकार जिस तरह से उनकी उपेक्षा कर रही है, उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन कर रही है, इससे अच्छा है कि वे मर जाएं। उन्होंने गुजरात हाई कोर्ट में आवेदन दिया है कि उन्हें, जिनकी तादाद तकरीबन 600 लोग हैं जिन्होंने ये आवेदन पे सहमति जताई है, उन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं कि अदालत हमें इच्छा मृत्यु का इजाज़त दे दे। वजह वजह साफ, वह कहते हैं कि मुसलमान मछुआरों के खिलाफ भीषण भेदभाव है गुजरात में। ऐसे में उनका जिंदा रहना, अपने परिवार को चला पाना बहुत मुश्किल हो रहा है।
और ये तमाम मछुआरे, इनका रिश्ता महात्मा गांधी के गृह शहर पोरबंदर से है। और शायद यह खबर अपने आप में यह बताने के लिए काफ़ी है कि गुजरात में या गुजरात का जो विकास मॉडल है उसमें तमाम लोगों के क्या हाल हैं। दोस्तों, एक और खबर जिस पर ध्यान देना बेहद ज़रूरी है और शायद जो हमारा सो कॉल्ड कॉरपोरेट मीडिया है उसका ध्यान इस पर नहीं जाएगा या कम जाएगा। यह खबर आई है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे से। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे की जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट को बहुत ध्यान से देखा पढ़ा जाना चाहिए। इस रिपोर्ट में बहुत साफ हुआ है कि पिछले दो दशकों में भारतीय मुसलमानों की जो आबादी है उसमें ज़बरदस्त गिरावट दर्ज की गई है। Sharpest decline in Muslim fertility among all religious communities in last two decades. यानी जो लोग यह डराते रहे हैं कि हम पाँच और वे पच्चीस हैं, मुसलमानों के खिलाफ एक जो बड़े पैमाने पर उन्मादी भीड़, तमाम साधु संन्यासी लगातार नफरत उड़ेलते रहे और हिंदुओं को संकट में बताने की कोशिश करते रहे, वह सब फर्जी है। क्योंकि यह आंकड़ा आपका या मेरा नहीं है, यह आंकड़ा सरकार का है। यह आंकड़ा नेशनल सर्वे जो कराया गया, यह सरकारी मशीनरी ने कराया है और यह सरकारी मशीनरी का सर्वे साफ-साफ बता रहा है कि जिस तरह का दुष्प्रचार मुसलमानों के खिलाफ पूरे देश में और ख़ास तौर से उत्तर भारत में फैलाया जा रहा है, बहुत सोच समझ के फैलाया जा रहा है, जिसमें कभी तमाम अपराधी जैसे लोग, चाहे उनका नाम यतीनानंद हो, कालीचरण हो, बजरंग मुनि हो या अनगिनत लोग जो ये बताने की कोशिश करते हैं, हिंदुओं को डराने की कोशिश करते हैं कि हिंदू अल्पसंख्यक हो जाएंगे क्योंकि मुसलमान बहुत आ, संख्या में बच्चे पैदा कर रहे हैं, वह सब सारी की सारी चीजें झूठी हैं। यह बात मोदी सरकार के नेतृत्व में जो सर्वे हुआ है वह बता रहा है। लिहाजा यह जो दुष्प्रचार पूरे देश भर में चल रहा था, चलाया जा रहा था, इसे काउंटर करना बेहद जरूरी है। दोस्तों, एक तरफ ये तमाम खबरें हैं जो आप तक पहुंची हैं, उधर ज्ञानव्यापी मस्जिद का मामला जो प्रधानमंत्री की कॉन्स्टिट्यूएंसी, उनके संसदीय क्षेत्र बनारस से रिश्ता रखता है, किस तरह से अचानक ही ज्ञानव्यापी मस्जिद के इर्द गिर्द ध्रुवीकरण किया जा रहा है, एक नफरत का माहौल पैदा किया जा रहा है, अदालत और उसके आसपास पूरा का पूरा माहौल ऐसा बना दिया गया है, ठीक तकरीबन वैसा ही जैसा अयोध्या में नब्बे के दशक में करने की कोशिश की गई थी। उसी तरह से बनारस को नफरत के नए अखाड़े में तब्दील करने की कोशिश सरकारी मशीनरी के साथ-साथ बाकी तमाम लोग करते दिखाई दे रहे हैं। और इसके साथ ही साथ आपको जो स्क्रीन पर इस समय वीडियो दिखाई दे रहा है, वह वीडियो हरियाणा के नूह इलाके से आया है। मेवात इलाका हरियाणा का, जो हिंदू मुस्लिम भाईचारे के लिए बिल्कुल अलग ढंग से माना जाता रहा है, वहां पर सरेआम हत्या की बात हो रही है। पंचायत करके सरेआम कहा जा रहा है कि जो भी गौवंश पर हाथ रखेगा उसका सर अलग कर दिया जाएगा। हम सब जानते हैं कि हरियाणा में चुनाव होने हैं और वहां पर बहुत सुनियोजित ढंग से एक नफरत का माहौल फैलाया जा रहा है। इसकी बानगी यह वीडियो देता है। इसी बीच जब नफरत का पूरा माहौल बनाया जा रहा है, कुछ सुकून वाली खबरें, कुछ इनिशिएटिव हमारे सामने आते हैं। किसान संगठनों ने बैठक करके बाकायदा यह घोषणा की कि रामसेना और बजरंग दल को आतंकी संगठन घोषित किया जाए। संयुक्त किसान मोर्चा और अखिल भारतीय किसान समन्वय समिति ने मध्य प्रदेश में बैठक की और उसमें बहुत खुलकर कहा कि सिवनी में जिस तरह से आदिवासियों की हत्या हुई, गौ हत्या के नाम पर खुलेआम इन दोनों संगठनों के लोगों ने आदिवासियों को पीट पीट कर मार डाला, इसका किसान संगठनों ने विरोध किया और उन्होंने कहा कि हत्या के बाद मध्य प्रदेश के गृह मंत्री द्वारा जो बयान दिया गया, जिस तरह से हत्यारों को बचाने की कोशिश की गई, वह अत्यंत निराशाजनक है। यहाँ पर उन्होंने खुलेआम कहा कि वे नफरत के तमाम अभियान जो चलाए जा रहे हैं मध्य प्रदेश में, उसके खिलाफ हैं और बड़े पैमाने पर लोगों को जुटाएंगे और लामबंद करेंगे। एक तरफ जहां किसानों ने नाइंसाफी के खिलाफ खुलकर मोर्चाबंदी की, वहीं दूसरी तरफ देखिए दिल्ली के शाहीन बाग में जहां बुलडोजर पहुंचा, वही बुलडोजर जो सत्ता का एक पूरा प्रतीक बन गया है कि जब वह रिवेंज लेती है, बदला लेती है, तो वहां बुलडोजर भेजती है। उन्हीं बुलडोजरों को दोबारा शाहीन बाग ने वापस किया। शाहीन बाग प्रतिरोध का एक दूसरे ढंग का आईना है, दूसरे ढंग का एग्जाम्पल है और दोबारा शाहीन बाग में बड़े पैमाने पे जैसे लोग खड़े हुए नफरती बुलडोजर को हटाने के लिए, शुरुआती जीत जो उन्हें मिली है और उससे भी बड़ी बात, जिस बड़े पैमाने पर वहां लोग लामबंद हुए, वह दिखाता है कि भारत को भयमुक्त करने वाली ताकतें आज भी जिंदा हैं, वाइब्रेंट हैं। दोस्तों, जब नफरत इतनी ज़्यादा फैलाई जा रही हो, ऊपर से लेकर नीचे तक, बहुत ही सुनियोजित ढंग से, तब बहुत ज़रूरी है अपने देश को सही संदर्भों में याद करना, उससे प्यार करना और अपने प्यार को और ज़्यादा गाढ़ा करना। और ऐसे में बहुत ज़रूरी है रविन्द्रनाथ टैगोर को याद करना। रविन्द्रनाथ टैगोर का एक सौ इकसठवां जन्मदिन है। उनकी मानवता, मानव मुक्ति से ओतप्रोत विरासत के लिए उन्हें सलाम करते हुए उनकी कुछ पंक्तियां आपके साथ साझा कर रही हूं, जो हिंदी, अंग्रेजी, बांग्ला में हम सबको इस नफरत के माहौल से बचाने का काम कर रही हैं। हो चित जहां भय शून्य, मात हो उन्नत, हो ज्ञान जहां मुक्त, खुला यह जग हो, घर की दीवारें बने ना कोई कारा। Where the mind is without fear, head is held high, where knowledge is free, where world is not broken up into fragments by narrow domestic walls. शुक्रिया।